सबसे पहले आप सभी लोग को हैपी मुद्रश डे और यहां मैं इस पेसली एक लोग को हैपी मुद्रश डे बोलना चाहती हूं अच्छली मेरी फ्रेंड है यूटूबर है हो भी अधिरास फैमली चैनल उनके चैनल का नाम है और अच्छा वीडियो बनाती है आप चाहें जाकर देख सकते हैं उनकी मदर हैं वो मुझे बिल्कुल अपने बेटी की तरह मांगती हैं और मेरी वीडियो भी देखती हैं तो अ चोटा सा वीडियो बनाके मदर जडे का डाला था शौड वीडियो तो उस पर आपने मुझे मतलब ब्लैशिंग दी उसके लिए थैंक्यू और आप मुझे बिल्कुल अपनी मम्मा की तरह ही लगते हो सो भगवान आपको लंबी उमर दें सारी खुशियां दें आपको आप है नहीं मेरी बबा तो बगवाल जी के पास है तोब है तो बगवाल जी को यह पी बड़न्टे बूल रहती हो बगवान जी को यह पी बड़न्टे बोल देती है और उमीट करती हूँ कि वो जपन भी होंगी खुश होंगी और मुझे और मेरे भाई दोनों को देख रहे होंगी हम एक भाई बहन हैं भाई मुझे बड़े हैं और मैं छोटी हूँ और जब मैं तेन साल की थीर तब वो चले गई थी उसके बाद मेरी नानी ने मुझे कुछ सालों पाला मा बन के और क्योंकि जब वो गई तो मैं तीन साल की भी नहीं थी एक डो मैंने कम थे और मैं फीट करती थी हूँ का तो फिर नानी ने वो सारी चीज़ें संभानी फिर आफ्टर सम टाइम लोगों को वो चीज़े नहीं अच्छी लगी कुछ लोगों को कि मेरी नानी मुझे देख रही मतलब पाल रही है मामन के अबजेक्शन उल्ठाने लगे मेरे घरवादे मैं आप किसी का नाम नहीं ले रही पर उस बात का मुझे दुख हमेशा रहेगा फिर मैं दादी के हाँ चली आई मेरा बर्थ पैलेस केलकटा है मेरे नानी भी केलकटा में रहती थी क्योंकि मेरे ममी भी केलकटा में पढ़ी थी उनकी शादी नानी ने ऐसे करा था गाउ मे करा था ऑड कर रहें से करा तो हमारा मेरा बर्थ मлять मेरे भाई को मेरा तो फिर मेरे जनम सालगु नहीं थे तो नम मामी की दैतो होई हुआं श्कन पहुत कुछ है अप लोग से कहने रहे लेकिन मैं इस मोवोट को नहीं कहना चाहती होने कि बातें तो फिर उसके बाद मैं दादी कहां चलिया थी दादी कहां पली-बडी मैं यह सभी इसलिए बता रही हूं कि बहुत सारे लोग पूछते हैं जैसे कल मैंने वीडियोज डाला तुस पर मैंने वाट से इंस्टाग्राम सब्चे का शेयर किया था तो बहुत सारे लोग पूछ रहती मुझे तो फिर पहले तो जब नानी ने मुझे पाला तो मुझे इतना नहीं लगता था मां कमी नहीं कलती थी जब तक नानी थे तो मुझे नहीं लगता था क्योंकि मैं एक पूरा मम्मी की तरह ही वो रखते थे पता नहीं मम्मी से ज़्यादा ही करते थे मां का तो प्यार कैसा होता है मुझे नहीं पता बट वो तो बहुत ज़्यादा प्यार करते थे और जब में शादी होने वाली थी 2009 माई में तो व और मैं सोचती थी कि जब मेरी शादी हो जाएगी, तो मैं नानी जी के पास रह दे जाओंगी, अपने हस्बेंट को बोलके, लेकिन वो दिन भी नहीं आया, शादी हो दे, के पहले ही, तीन महिने पहले ही वो एकस्पायर हो गए, और उसके एक साल बाद नाना जी भी एकस्प जिस से मैं उनके कुछ भी बोल सकूँ, कह सकूँ, कभी-कभी बहुत अकेला फिल होता है, लेकिन योटूब की वज़े से, वो चीजों को मैं भूल पाती हूँ, क्योंकि मैं बीजी हो रहती हूँ, अगर मैं योटूब जॉइट ना करती हूँ, तो पता नहीं, आज क्या होता, क्योंकि मेरे साथ इतनी सारी चीजे हुई है, कि मैं डिप्रेशन में रहने लगी कि एक टाइम में, और मेरे घरवालों को भी नहीं पता था इस बात का, मेरी एक फ्रेंड है, मैंने उससे बताया, तब उसने बोला, तुम पुद को बीजी रखो, फिर उसी टाइम पर मुझे यूटूब में देखने लगी, तो मुझे भी ऐसे लगा कि मुझे अपने पैरों पर खड़ा होना चाहिए, और मैंने यूटूब जोईन किया, और फिर मैं इतनी बीजी हुई, कि मैं इन चीज़ों को थोड़ा अपने माइंड से निका पाते हैं, जैसा कि आज का दी ने, ये दो दी पहले से ही मेरा मन बहुत ज़्यादा सेट था, कर मैंने साथ में किसी को भी फोन नहीं किया, पूरे दिन मैंने उनका देख देख के वीडियो जुकराय था, मैं रोही ही, क्योंकि आज अगर वो होती तो कितनी खुश होती है, मुझे मा बनता हुआ देख कर, पर भगवान में वो खुशे नहीं नसीब होने दी, और मैं पहली बार जिनकी वज़े से मा बनी, मा होने कर सुब क्या होता है, मुझे जिनने उन्हें अहसास करा था, मेरी बिज्यारानी वो भी नहीं है, मेरे साथ, तो मैंने अपने अपनों को बहुत खोया है, और इसीवे साथ, इतनी प्रॉब्लम है, फेस कर चुकी हूँ मैं, कि मेरे आवाज में जो सोफ्टनेस होती है, वो भी नहीं है, मैं बहुत ज़ल्डी मुझे गुस्ता लेका है, लेकिन मेरी स्थिटी सिच्वेशन को सामने वाला क्या जाने, जो वो मुझे समझेगा, खैर, भगवाल ये तकलीफ, इसे भी बच्चे को ना दे, इस टाइम पे तो बिल्कुल ना दे, कम से कम उपने माबाब को कुछ प्यार, समझ ले, जान ले, रहे ले, साथ, तब चाहे दे, क्योंकि सभी को पता है, एक दिन जाना ही है सब को, लेकिन एक टाइम होता है जाने का, ऐसा नहीं होता है कि इनसान की लाइफ सुरू हो, और शुरू होने इस पहले ही खतम हो जाए, तो मैं चाहती हूँ कि हर चलब में वही मेरी माँ बने, वही मेरी नानी नाना बने, लेकिन जैसे इस बार वो छोड़के चली गए, ऐसे ना जाए, मैं बहुत जाद नहीं बूलता हूं कि लाश्ट में आप सभी को मेरी दे की बहुत बहुत बदाईयां, ये दिन किसी तहवार से कम नहीं है, जिनकी भी मार हैं, आप लोग उनके लिए बहुत स्पेशल किया किजिए आज के दिन, हर दिन किया किजिए, लेकिन एक स्पेशल डे होता है, वो आज का दिन होता है, या उनका बर्थे डे होता है, या उनकी अनिवर्सरी होती है, उनको बहुत स्पेशल फिल कर आए किजिए, क्योंकि मा भगवान से कम नहीं है, अगर पित्वी या धर्ती पे कोई है भगवान तो वो मा ही है क्योंकि मा जितना अपने बच्छे करें सोसती करती है उतरों दुसरा कोई नहीं कर सकता और कर लाइन तमया है मेरी ममा की अनिवर्सरी भी है मुझे किसे से पता चला तो उनको हैपी मैरेज अनिवर्सरी बढ़े